चलिए तो बात करने वाले हैं बाजार के अंदर आपको आज किस तरीके का एक्शन देखने को मिल सकता है। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि रिजल्ट सीजन चल रहा है तो काफ़ी सारी कंपनियों के नतीजे डिक्लेयर हो रहे हैं। तो नतीजों के आधार पर हमें कहीं ना कहीं कंपनियों के अंदर रिएक्शन देखने को मिलता है। ओवरऑल काफ़ी सारी खबरें कल के दिन हम लोग को प्राप्त हुई, जिन पर आज बाजार के अंदर हम लोग को रिएक्शन देखने को मिलना है। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों अमेरिकी बाज़ारों की। तो जिस तरीके से लगातार तेजी के संकेत आपको अमेरिकी बाज़ारों के अंदर प्राप्त हो रहे थे, तो जो कल का ट्रेडिंग सेशन रहा है गिरावट वाला रहा। ओवरऑल अगर देखा जाए तो लगभग 85 अंकों की आपको अमेरिकी बाज़ारों के अंदर गिरावट देखने को मिली। चलिए तो बात करते हैं रियल टाइम इंडेक्स फ्यूचर की। तो इस समय किस तरीके का मूड और माहौल आपको ग्लोबली देखने को मिल रहा है। यूएस थर्टी की बात करते हैं तो इस समय ग्रीन में कारोबार होता हुआ नजर आ रहा है। यूएस फाइव हंड्रेड की बात करें तो इसके अंदर भी हरियाली देखने को मिल रही है। यूएस टेक हंड्रेड की बात करते हैं तो तेजी का माहौल है। तो ज़्यादातर बाज़ारों के अंदर इस समय हरियाली देखने को मिल रही है, कुछ ही बाज़ारों के अंदर इस समय हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है। बाईसपा की बात करते हैं तो गिरावट का माहौल है। निकई की बात करते हैं तो लगभग दो सौ बयासी अंकों की तेजी आपको निकई के अंदर देखने को मिल रही है। हैंगसेंग की बात करते हैं तो दो सौ उनचास अंकों की तेजी आपको वहाँ पर भी देखने को मिल रही है। चाइना की बात करें तो तेजी का माहौल है। और अगर निफ्टी फिफ्टी की बात करें तो इस समय हरियाली के साथ में कारोबार होता हुआ नजर आ रहा है। लगभग चालीस अंकों की तेजी आपको निफ्टी फिफ्टी के अंदर देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल जो बाजार से संकेत इस समय हम लोग को प्राप्त हो रहे हैं वो पॉजिटिव प्राप्त हो रहे हैं। तो एक एक्शन की उम्मीद अपने बाजार से भी यहाँ पे करके चल सकते हैं। दोस्तों बताना चाहूँगा कि आज रिजल्ट हैवी डे है, काफ़ी सारी कंपनियों के नतीजे आज डिक्लेयर होने हैं। तो जो प्रमुख रूप से कंपनियां दिखाई दे रही हैं उनके बारे में मैं आपको बताता हूं। तो एबीबी इंडिया इस कंपनी के आज क्यू वन के नतीजे डिक्लेयर होने हैं। उसके बाद में बिरला सॉफ्ट इस कंपनी के क्यू वन के नतीजे आज डिक्लेयर होने हैं। सेंट्रल बैंक हो गया, इस कंपनी के क्यू वन के नतीजे डिक्लेयर होने हैं। कोफोर्ज इस कंपनी के क्यू वन के नतीजे आज डिक्लेयर होने हैं। happiest minds इस कंपनी के आज क्यू वन के नतीजे डिक्लेयर होने हैं। इकरा इस कंपनी के आज क्यू वन के नतीजे डिक्लेयर होने हैं। उसके बाद आईडीबीआई बैंक इस कंपनी के आज क्यू वन के नतीजे डिक्लेयर होने हैं। महानगर गैस इस कंपनी के आज क्यू वन के नतीजे डिक्लेयर होने हैं। फाइजर लगातार चर्चाओं में ये कंपनी रही है, तो इस कंपनी के भी क्यू वन के नतीजे आज डिक्लेयर होने हैं। रेडिको खैतान इस कंपनी के आज क्यू वन के नतीजे डिक्लेयर होने हैं। रैमको इस कंपनी के आज क्यू वन के नतीजे डिक्लेयर होने हैं। दोस्तों काफ़ी सारी कंपनियों के आज क्यू वन के नतीजे डिक्लेयर होने हैं, तो उन पर आज बाजार के अंदर हम लोग को रिएक्शन देखने को मिलेगा। दोस्तों अब रुक कर लेते हैं खबरों वाले शेयर की तरफ। तो सबसे पहले हमारी कंपनी होने वाली है इंडसइंड बैंक। क्यू वन के नतीजे डिक्लेयर हो चुके हैं और बड़ी हलचल नतीजों के अंदर हम लोग को देखने को मिल रही। तो ओवरऑल अच्छा खासा प्रदर्शन उम्मीद करके चल सकते हैं कि indusind Bank के अंदर हम लोग को देखने को मिले। देखिए नेट प्रॉफिट के बारे में अगर देखें तो लगभग नौ दशमलव सात पाँच बिलियन रुपीज़ के आसपास निकल के आया है। और अगर इसकी तुलना पिछले वाले नेट प्रॉफिट से करते हैं जो कि पिछले साल हम लोग को देखने को मिल रहा था, लगभग चार दशमलव छः एक बिलियन रुपीज़ के आसपास निकल के आया है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरीके से अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस भी देखें तो आठ दशमलव सात छः बिलियन रुपीज़ के आसपास निकल के आया था। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस भी नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आ रहा है।
और ईयर ऑन ईयर बेसिस भी नेट प्रॉफिट के अंदर हम लोग को उछाल देखने को मिल रहा है। साथ ही में दोस्तों बताना चाहूँगा कि जो प्रोविजनिंग है बैंक की लगभग 18 बिलियन रुपीस के आसपास निकल के आई है और अगर इसकी तुलना पिछले साल की प्रोविजनिंग से करते हैं तो लगभग 22 बिलियन रुपीस के आसपास हम लोग को प्राप्त हो रही थी। तो ओवरऑल प्रोविजनिंग के अंदर कमी देखने को मिल रही है, नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, तो एक पॉजिटिव संकेत हमें indusind बैंक के अंदर देखने को मिल रहे हैं। तो ये स्टॉक भी चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। तो बात करते हैं अगली कंपनी के बारे में, तो granules India limited Q one के नतीजे डिक्लेयर हो चुके हैं। बड़ी हलचल नतीजों के अंदर हम लोग को दिखाई दे रही। तो जो नेट प्रॉफिट है वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, लगभग एक दशमलव दो बिलियन रुपीस के आसपास निकल के आया है। और अगर इसकी तुलना पिछले साल से करते हैं तो लगभग एक दशमलव एक एक बिलियन के आसपास हम लोग को दिखाई दे रहा था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि लगभग एक दशमलव दो आठ बिलियन रुपीस के आसपास हम लोग को क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा था, तो वहाँ से इसके अंदर गिरावट हम लोग को दिखाई दे रही है। इसी तरीके से अगर रेवेन्यू की बात करते हैं तो आठ दशमलव पाँच बिलियन रुपीस के आसपास निकल के आ रहा है और अगर पिछले साल का देखें तो लगभग सात दशमलव तीन छः बिलियन के आसपास ही हम लोग को दिखाई दे रहा था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, रेवेन्यू के अंदर हम लोग को उछाल देखने को मिल रहा है। तो इस स्टॉक के अंदर भी एक एक्शन की उम्मीद करके चल सकते हैं। ओवरऑल अगर देखा जाए तो भारी उठापटक आपको पिछले छः महीने में इस कंपनी के अंदर देखने को मिल चुकी है। लगातार अच्छा खासा अप ट्रेंड आपको जून महीने के बाद से इस कंपनी के अंदर दिखाई दे रहा था। तो एक एक्शन की उम्मीद इस कंपनी के अंदर ऊपर की तरफ करके चल सकते हैं। तो ये स्टॉक भी आज चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं torrent Pharma के बारे में। क्यू वन के नतीजे डिक्लेयर हो चुके हैं जो कि कल बाजार बंद होने के बाद में हम लोग को प्राप्त हुए थे। नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो तीन दशमलव तीन बिलियन रुपीस के आसपास निकल के आया है और अगर पिछले साल का नेट प्रॉफिट देखें तो मात्र तीन दशमलव दो एक बिलियन रुपीस के आसपास हम लोग को प्राप्त हो रहा था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरीके से अगर क्वार्टर क्वार्टर बेसिस देखें तो दो दशमलव नौ सात बिलियन रुपीस के आसपास हम लोग को प्राप्त हुआ है। तो क्वार्टर क्वार्टर बेसिस भी नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और अगर रेवेन्यू की बात करते हैं तो 21 बिलियन रुपीस के आसपास हम लोग को प्राप्त हो रहा है और अगर पिछले साल का रेवेन्यू देखें तो मात्र 20 बिलियन के आसपास ही हम लोग को प्राप्त हुआ था। तो ओवरऑल सारे ही सेगमेंट के अंदर पॉजिटिव संकेत हम लोग को प्राप्त हो रहे हैं। तो एक उम्मीद कर सकते हैं कि शेयर भी हम लोग को ऊपर की तरफ रुख करता हुआ नजर आए। पिछले छः महीने में लगातार तेजी के संकेत आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिले हैं। तो ये स्टॉक भी चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। तो बात करते हैं अगली कंपनी के बारे में, तो Dalmia Bharat. देखिए लगातार जिस तरीके से रुझान अब तक इस कंपनी के अंदर हम लोग को देखने को मिला, पिछले एक महीने के अंदर बीस परसेंट की तेजी आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिली है। तो इस कंपनी के भी क्यू वन के नतीजे डिक्लेयर हो चुके हैं और नतीजों के अंदर बड़ा फेरबदल हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ओवरऑल दोस्तों बताना चाहूँगा कि जो नेट प्रॉफिट निकल के आ रहा है दो दशमलव दो सात बिलियन रुपीस के आसपास निकल के आया है और अगर पिछले साल का नेट प्रॉफिट देखें तो एक दशमलव नौ सात बिलियन रुपीस के आसपास हम लोग को प्राप्त हुआ था।
तो ओवरऑल नेट प्रॉफिट के अंदर उछाल देखने को मिल रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर क्वार्टर क्वार्टर बेसिस देखें तो लगभग छः दशमलव दो सात बिलियन रुपीज़ के आसपास हम लोग को प्राप्त हो रहा था, तो वहाँ से इसके अंदर हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल देखा जाए तो ईयर ऑन ईयर बेसिस का हम लोग को मुनाफा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही अगर रेवेन्यू देखें तो लगभग 25 बिलियन रुपीज़ के आसपास हम लोग को रेवेन्यू देखने को मिल रहा है इस बार। और अगर पिछले साल का रेवेन्यू देखें तो लगभग 19 बिलियन रुपीज़ के आसपास हम लोग को प्राप्त हुआ था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, रेवेन्यू के अंदर उछाल देखने को मिल रहा है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे जो प्रॉफिट है उसके अंदर गिरावट देखने को मिल रही है। तो ये कंपनी भी आज उठापटक करती हुई नजर आ सकती है। ओवरऑल देखा जाए तो पिछले छः महीने के अंदर अच्छी खासी तेजी आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिल चुकी है। तो ये स्टॉक भी आज चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं अगली कंपनी के बारे में, तो Aarti ड्रग लिमिटेड। देखिए लगातार चर्चाओं में ये कंपनी रही है, अच्छा खासा रुझान आपको शेयर के अंदर देखने को मिला। ओवरऑल दोस्तों बताना चाहूँगा कि जो कंपनी का नेट प्रॉफिट निकल के आया है वो लगभग चार सौ अठासी मिलियन रुपीज़ के आसपास हम लोग को प्राप्त हो रहा है। और अगर पिछले साल का नेट प्रॉफिट देखते हैं तो लगभग आठ सौ चौवन मिलियन रुपीज़ के आसपास हम लोग को प्राप्त हुआ था। तो भयंकर गिरावट आपको नेट प्रॉफिट के अंदर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखने को मिल रही है। और अगर क्वार्टर क्वार्टर बेसिस भी देखें तो 517 मिलियन रुपीज़ के आसपास निकल के आया है, तो वहाँ से भी इसके अंदर गिरावट देखने को मिल रही है। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि जो कंपनी का रेवेन्यू निकल के आ रहा है लगभग पाँच दशमलव आठ बिलियन रुपीज़ के आसपास निकल के आया है। और अगर पिछले साल का रेवेन्यू देखें तो लगभग पाँच दशमलव चार पाँच बिलियन रुपीज़ के आसपास हम लोग को प्राप्त हो रहा था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे आपको प्रॉफिट के अंदर गिरावट देखने को मिल रही है, रेवेन्यू हम लोग को जो है हल्का बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और अगर क्वार्टर क्वार्टर बेसिस देखें तो भी हम लोग को रेवेन्यू के अंदर अच्छा खासा उछाल देखने को मिल रहा है। तो हो सकता है कि इस शेयर के अंदर आपको नतीजों के आधार पर एक रिएक्शन देखने को मिले। ओवरऑल बताना चाहूँगा कि पिछले छः महीने में लगातार लगातार पॉजिटिव संकेत आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिल चुके हैं। लॉन्ग टर्म के हिसाब से ये कंपनी किस तरीके से दिखाई दे रही है तो चार्ट पैटर्न ऊपर की तरफ ही मूव करते हुए नजर आ रहे थे, लेकिन अब नतीजों के अंदर हम लोग को मायूसी हाथ लगती हुई नजर आ रही है, तो कहीं ना कहीं उठा पटक इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकती है। तो ये स्टॉक भी आज चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। बात करते हैं अगली कंपनी के बारे में, तो इंडिगो। देखिए क्यू वन के नतीजे इस कंपनी के डिक्लेयर हो चुके हैं और बताना चाहूँगा कि नेट प्रॉफिट के अंदर इस बार लॉस देखने को मिल रहा है, लगभग इकतीस बिलियन रुपीस के आसपास लॉस निकल के आया है। और अगर पिछले साल का देखें तो 28 बिलियन रुपीस के आसपास हम लोग को लॉस देखने को मिल रहा था। तो कंपनी का जो घाटा है वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरीके से अगर क्वार्टर क्वार्टर बेसिस भी देखें तो भी कंपनी के अंदर हम लोग को नुकसान ही देखने को मिल रहा है। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि जो कंपनी का रेवेन्यू है वो overall year on year basis पे हम लोग को बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, लगभग 30 बिलियन रुपीस के आसपास निकल के आया है। और अगर पिछले साल का देखें तो मात्र 7 बिलियन रुपीस के आसपास हम लोग को दिखाई दे रहा था। अब देखिए इन्वेंशन चल रहे हैं लगातार कंपनी के अंदर, जिस वजह से कोविड की वजह से कहीं ना कहीं गिरावट हमें इस कंपनी के अंदर देखने को मिली थी। ओवरऑल एक तरफा हम लोग को पॉजिटिव संकेत इस कंपनी के अंदर प्राप्त हुए हैं, जो कि हैं रेवेन्यू के अंदर, वो है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो इस कंपनी का हम लोग को क्वार्टर क्वार्टर बेसिस का रेवेन्यू देखने को मिल रहा है लगभग बासठ बिलियन रुपीस के आसपास निकल के आया है, तो वहाँ से भयंकर गिरावट हमें देखने को मिली है, आधा हो चुका है। तो बड़ी हलचल इस कंपनी के अंदर आज आज के दिन आपको देखने को मिल सकती है। तो ये स्टॉक भी आज चर्चाओं में रहने वाला है, इस स्टॉक को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं।
दोस्तों, अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.